इस मॉड्यूल में हम क्लास हाइरोडीनिया के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और लोकोमोशन को डिस्कस करेंगे। क्लास हाइरोडीनिया, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल जो है वो है कॉमन लीच। इसमें 500 स्पीशीज़ जो हैं लीच की वो इंक्लूडेड हैं। लीचीज़ जो हैं ये ज़्यादातर फ्रेश वाटर में रहना पसंद करती हैं, कुछ मैरीन एनवायरनमेंट में भी रह लेंगी। इसके अलावा कुछ लीचीज़ की स्पीशीज़ हमें टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में भी नज़र आती हैं। लीचीज़ जो हैं ये पैरासाइट हैं, ये normally they live on invertebrates और sometimes they also feed on the body fluids of the vertebrates. इसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में पैरापोडिया मौजूद नहीं है, बल्कि हेड अपेंडेजेस जो है वो भी हमें नज़र नहीं आएंगे। सीटे आर एब्सेंट। कुछ स्पीशीज़ के अंदर जो सीटे हैं they are only present at the anterior side of the body. Leeches की बॉडी की अगर हम शेप देखें तो these are dorsoventrally flattened and tapers anteriorly. 34 body segments हैं और इन सेगमेंट्स के अंदर एक्सटर्नली हम डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि कौन सा सेगमेंट एक दूसरे से किस तरह से सेपरेट है, क्योंकि इनकी फर्दर जो है सेकेंडरी डिवीजन है। सेकेंडरी डिवीजन को हम कहेंगे एनुलाई, और ये एनुलाई जो है ये हर सेगमेंट के अंदर मौजूद है। एंटीरियर एंड पोस्टीरियर सेगमेंट्स जो हैं लीच की बॉडी के, normally they are modified to form a structure जिसको हम कहेंगे सकर्स। इस डायग्राम से आप लीच के बॉडी देखें, इसके बात हमने की सकर्स की कि इसके एंटीरियर और पोस्टीरियर साइड पे कुछ सेगमेंट्स जो हैं they are modified to form suckers. क्योंकि ये लीच पैरासाइट है, इसने दूसरे एनिमल्स को बॉडी फ्लूइड्स को एज अ फूड यूज़ करना होता है, इसलिए इसके अंदर ये सकर टाइप स्ट्रक्चर मौजूद है। एंटीरियर सकर एंटीरियर साइड पे है, पोस्टीरियर सकर पोस्टीरियर साइड पे है। पोस्टीरियर सकर का साइज़ एंटीरियर सकर से बड़ा है। अब ये पैरासाइट है तो इसके अंदर रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो ज़्यादा वेल डेवलप्ड है और डाइजेस्टिव सिस्टम ज़्यादा वेल डेवलप्ड है, जबकि बाकी सिस्टम जो हैं वो इसके अंदर इतने ज़्यादा वेल डेवलप्ड नहीं होंगे। अगर डाइजेस्टिव सिस्टम में आप देखें, सलाइवरी ग्लैंड, एनुलाई आपको मैंने बताया कि इसके सेगमेंट की फर्दर डिमार्केशन जो है that is through this structure known as annuli. Salivary gland, crop well developed है, क्रॉप के साथ ये डाइवर्टिकुला, इसके क्रॉप के जो पाउचेज़ हैं इसको हम कहेंगे डाइवर्टिकुला। जो इंटेस्टाइन के पाउचेज़ हैं उसको हम कहेंगे इंटेस्टाइनल डाइवर्टिकुला।
then is intestine, फिर है इसके अंदर एनस। अब ये जितने भी डाइवर्टिकुला हैं they usually help in storing large amount of body fluids, क्योंकि इसने जब भी इसको होस्ट मिलेगा उसके बॉडी फ्लूइड को ये सक करेंगी, तो फूड को स्टोर करने के लिए ये इसके अंदर एज अ पैरासाइट अडेप्टेशन है। दूसरा इसके अंदर जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, टेस्टिस, स्पर्म डक्ट, फिर इसके अंदर जो है वो ओविसैक्स, ये जो हैं these are all well developed. यानी in brief we can say that in these leeches two types of system, digestive and reproductive, they are quite well developed. अभी हम लीच की लोकोमोशन की बात करेंगे तो इसके अंदर जो बॉडी वॉल की मस्कुलेचर की मॉडिफिकेशंस हैं ये नॉर्मली डिसाइड करती हैं कि इनके अंदर पैटर्न ऑफ मूवमेंट क्या होगा। अब मस्कुलेचर जो है this is more complex in leeches as compare to other worms. फिर oblique muscle is present between circular and longitudinal muscle. इसके अलावा जो डोर्सल डोर्सोवेंट्रल मसल्स हैं they are also responsible for flattening the body of the leeches. Leech का सिलोम जो है that has lost its metameric partition, there are no septum and connective tissue has invaded into the coelom, resulting in series of sinuses. अब ये मॉडिफिकेशंस जो हैं they help in deciding different pattern of locomotions in case of these animals in class Hirudinea. इसके अलावा जो है leeches they also show swimming by the undulating process. यहाँ पे आप देखें लीच की लोकोमोशन अगर आप देखें ए बी सी डी से आप ये बॉडी जो है इसका ये एंटीरियर सकर है, ये इसका पोस्टीरियर सकर है। पोस्टीरियर साइड से लीचेस अपने आप को किसी भी सबस्ट्रेटम के साथ अटैच करेंगी। अटैच करने के बाद इसके जो इस साइड पे बॉडी मसल्स हैं वो कंट्रैक्ट करेंगे, रिलैक्स करेंगे। यहाँ पे आप देखें मसल्स ने रिलैक्स किया लेकिन पोस्टीरियर सकर अपनी जगह से डिस्प्लेस नहीं हुआ, जबकि बॉडी की इंटीरियर साइड जो है this is much more enlarged. C में आप देखें यहाँ पे अब बॉडी की डिस्प्लेसमेंट हुई है। डिस्प्लेसमेंट से पोस्टीरियर सकर ने अपने आप को सबस्ट्रेट से रिलीज़ किया। यहाँ से जब ये रिलीज़ हुआ तो body is displaced from this end to this end. और डी में आप देखें फर्दर डिस्प्लेसमेंट से पोस्टीरियर सकर की और डिस्प्लेसमेंट हुई और बॉडी ने फर्दर मूवमेंट शो की। नेक्स्ट जो है अब पोस्टीरियर सकर फिर यहाँ पे अपने आप को अटैच करेगा, एंटीरियर सकर के मसल्स फिर रिलैक्स होंगे and they will move from this point to another point.